इस कीवर्ड का CPC आप सेमरश में देख सकते हो 201 डॉलर है। और यहाँ पे की सजेस्ट में आप इसका CPC जो है, इस पे रिलेटेड जो कीवर्ड्स हैं इसके CPC आप देख सकते हो 1631 डॉलर है। यहाँ पे आप देख सकते हो 1019 डॉलर है। तो ये कौन सा कीवर्ड है, क्या है, इसके बारे में पूरा डिटेल में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और साथ में मैं आपको ये बताऊँगा कि किस तरह से आप अपने ब्लॉग का CPC जो है वो बढ़ा सकते हो, अपने AdSense पे के जो भी एड्स आते हैं उनके CPC आप बढ़ा सकते हो, जो भी ट्रैफिक आपके ब्लॉग पे जाता है उस ट्रैफिक से आप ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे निकाल सकते हो, वो सारा डिटेल मैं आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं जिस कीवर्ड की बात कर रहा हूँ वो कीवर्ड है नेस्ट अवेयर। गूगल का एक प्रोडक्ट है नेस्ट अवेयर, जिसमें नेस्ट मिनी और, और भी नेस्ट डोरबेल, नेस्ट कैमरा, ये बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं जो कि यूएस में काफ़ी पॉपुलर है। यूएस में काफ़ी लोग जो है नेस्ट अवेयर के जो प्रोडक्ट हैं वो आप ख़रीदते हैं। तो अगर नेस्ट अवेयर का अगर आप CPC देखोगे तो मैंने यहाँ पे सेमरश में सर्च किया हुआ है और यहाँ पे आप देखोगे इसका जो CPC है वो 201 डॉलर जो है वो CPC है। और यहाँ पे वॉल्यूम आप देखोगे इस कीवर्ड पे 18.1 के जो है वो यूएस में है और ग्लोबल वॉल्यूम इतना है। तो आप समझ सकते हो कि आप इस ये कितना ज़्यादा प्रॉफिटेबल कीवर्ड है। इस पे अगर आप ट्रैफिक लेकर के जाते हो तो और कन्वर्जन होता है तो या फिर क्लिक्स आते हैं तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा। इवन affiliate marketing भी आप इस पे जो है यूएस में कर सकते हो, जिससे कि आपको दोनों तरफ से फ़ायदा होगा। एक तो आपका affiliate marketing का प्रोडक्ट अगर बिक गए तो उसमें आपको कमीशन मिल जाएगा। दूसरा जो है यहाँ पे अगर CPC भी अगर आप अगर कोई क्लिक भी कर देता है एड्स पे या फिर इम्प्रेशंस भी अगर बहुत ज़्यादा आते हैं तो आपको यहाँ से अर्निंग हो जाएगी। और कीवर्ड डिफ़िकल्टी आप देख सकते हो, इसके और भी रिलेटेड कीवर्ड्स भी यहाँ पे हैं जिन पे वॉल्यूम भी है और कीवर्ड भी डिफ़िकल्टी यहाँ पे देख सकते हो। इसी तरह से मैंने इस कीवर्ड को यहाँ पे की सजेस्ट में सर्च किया हुआ है और की सजेस्ट में आप देख सकते हो कि की सजेस्ट में मैंने पूरा यहाँ पे डेटा आपको जो है मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो 18 के जो है सर्च वॉल्यूम है। यहाँ सेमरश में भी मैंने आपको दिखाया कि 18.1 के सर्च वॉल्यूम है, तो ऑलमोस्ट ये सेम है, तो मतलब इसका भी डेटा जो है वो ऑथेंटिक है। और यहाँ पे CPC आप देखो 408.2 डॉलर दिखा रहा है और पेड डिफ़िकल्टी भी इतना है और कीवर्ड डिफ़िकल्टी इतना है। बाकी आप नीचे आप देख सकते हो कि इसके और भी प्रोडक्ट्स हैं जिस पे कि सर्च वॉल्यूम आपको मिल जाएगा और कीवर्ड डिफ़िकल्टी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, पेड डिफ़िकल्टी आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको इसके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं और जितने भी यहाँ पे कीवर्ड्स हैं वो सारे यहाँ पे मिल जाएंगे और साथ में यहाँ पे आपको इसका जो है वो CPC भी मिल जाएगा। तो किस कीवर्ड को टारगेट करना चाहिए वो आपको यहाँ से पता चल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख, देख सकते हो CPC जो है वो 408 है, 525 है, 408 है। यहाँ पे और नीचे आप जाओगे तो यहाँ पे और भी हज़ार हज़ार में भी इसका जो है CPC मिल रहा है। यहाँ पे देखो आठ सौ अठहत्तर है, यहाँ पे सोलह सौ इकतीस डॉलर CPC है, यहाँ पे एक हज़ार उन्नीस डॉलर CPC है, और यहाँ पे देखो फिर से एक हज़ार उन्नीस डॉलर है, यहाँ पे आप देखो और नीचे सोलह सौ तीस डॉलर है। तो आप देख सकते हो कि इसके CPC कितना ज़्यादा है और ये सब जो है नेस्ट अवेयर के जो प्रोडक्ट आते हैं उनसे रिलेटेड कीवर्ड्स हैं। तो इस कीवर्ड पे आप देख लो कितना ज़्यादा CPC है। अगर इस कीवर्ड को टारगेट करके आप इंग्लिश में ब्लॉग बनाते हो और उस पे यूएस से ट्रैफिक लेकर के आते हो या फिर इंडिया से भी लेकर के आते हो तो भी आपको काफ़ी ज़्यादा जो है CPC मिलेगा और अर्निंग इससे ज़्यादा होगी। तो ब्लॉग का जो CPC बढ़ाने का जो मेन आइडिया है वो ये है कि आपका अगर इंग्लिश ब्लॉग है और इंग्लिश में अगर आप ब्लॉगिंग करते हो तो आप अपने ब्लॉग पे कुछ पेजेस या कुछ आर्टिकल्स ऐसे लगाओ जो कि ऐसे कीवर्ड से हों जो कि काफ़ी ज़्यादा CPC देते हों, ठीक है। जैसे कि इस तरह से अगर उन आर्टिकल्स पे आप ट्रैफिक लेकर के चले जाते हो और वहाँ पे अगर क्लिक्स आते हैं तो आपका जो अर्निंग होता है वो एक एक क्लिक में आपको पचास डॉलर सौ डॉलर की अर्निंग हो जाती है। तो ये, और भले इस पे सर्च वॉल्यूम कम हो, सर्च कम आए, ट्रैफिक कम आए, लेकिन अर्निंग आपकी काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो इसमें अब जब मैंने यहाँ पे सिर्फ एक प्रोडक्ट दिखाया, इस तरह के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, जैसे होस्टिंग को आप टारगेट कर सकते हो, वीपीएस को आप टारगेट कर सकते हो, और उसके अलावा और भी बहुत सारे रियल एस्टेट हो गया, इंश्योरेंस हो गया, इन सब टॉपिक्स को आप टारगेट करके इन पे आर्टिकल्स लिख करके ट्रैफिक ला सकते हो और वहाँ पे आप जो है अपना सी जो AdSense का एड्स लगा करके काफ़ी अच्छा अर्निंग कर सकते हो। बाकी मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया कि इस पे कितना ज़्यादा जो है वो CPC यहाँ पे मिल रहा है। तो ये सिंपल सा एक जो है गूगल नेस्ट का जो प्रोडक्ट है जिस पे कि affiliate marketing भी होती है और ट्रैफिक भी अच्छा खासा आ सकता है। अब यहाँ पे अब यहाँ पे इसके बारे में नेस्ट अवेयर के बारे में मैं आपको जो है गूगल का भी डेटा दिखा देता हूँ। गूगल का जो ओरिजिनल डेटा जो है वो भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो नेस्ट अवेयर यहाँ पे जो है वो लिख करके इंग्लिश है, यहाँ पे इंडिया के जगह पे हम कर देंगे यूएस, ठीक है। तो यहाँ पे यूएसए जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं और यूएसए का लोकेशन यहाँ पे मैंने डाल दिया और अब इसको हम यहाँ पे गेट रिजल्ट पे क्लिक करते हैं। तो कीवर्ड प्लानर से भी आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये कितना जो है वो CPC दे रहा है, ठीक है, और कितना ज़्यादा पैसे दे रहा है। तो अब ये देखो नेस्ट अवेयर पे मैंने सर्च कर लिया, टोटल कीवर्ड्स यहाँ पे आपको पता चल गए। अब इसमें कीवर्ड्स आप देख सकते हो, Google Nest Aware, Google Nest subscription, Nest Aware cost, Nest Aware pricing, तो ये सब आपको यहाँ पे कीवर्ड मिल जाएंगे। यहाँ पे थ्री मंथ चेंजेज हो गया और ये कंपटीशन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि नेक्स्ट सब्सक्रिप्शन का कंपटीशन लो है, लेकिन इस पे आप देख सकते हो कि ये एडवर्टाइजर से कितना पैसा यहाँ पे ले रहा है, ठीक। तो यहाँ पे आप मिनिमम मीडियम हाई सारे कंपटीशन वाले कीवर्ड यहाँ पे मिल जाएंगे। अब यहाँ पे गूगल का खुद का जो मैं आपको टूल्स में दिखा रहा था वो आप गूगल का खुद का देख लो कि ये एडवर्टाइजर से कितना पैसा लेता है। तो यहाँ पे आप देखो मैक्स, मैक्सिमम ये जो है एक एक कीवर्ड का इतना सारा पैसा ये आप देख सकते हो इक्यासी हज़ार है और मिनिमम जो है वो एक सौ बाईस रुपये ले रहा है, ठीक। यहाँ पे देखो इस कीवर्ड का देखो नेक्स्ट अवेयर सब्सक्रिप्शन एक लाख यहाँ पे ले रहा है इस कीवर्ड का, और यहाँ पे जो है इसको मिनिमम जो है वो एक एक सौ सैंतीस रुपये ले रहा है, ठीक है। तो आपको पता है कि जैसे कि एक सौ सैंतीस रुपये मिनिमम ले रहा है, तो हम मैक्सिमम को लेके नहीं चलते कि कितना है, अब जी चाहे वो जितना भी हो, अस्सी हज़ार हो, एक लाख हो, उससे मतलब नहीं है, हम मिनिमम को लेके चलेंगे। मिनिमम में आपको पता है गूगल AdSense sixty eight percent revenue share करता है। अब thirty one thirty seven rupees मान लीजिए यहाँ पे मिनिमम वो चार्ज कर रहा है, तो वन थर्टी सेवन का अगर आप जो है वो सिक्सटी एट परसेंट अगर आप निकालते हो तो आप देखो कितना हो जाता है। यहाँ पे हम कैलकुलेटर सिंपली कैल कैलसी यहाँ पे हम जो है ओपन कर लेते हैं और हमारा जो है वन थर्टी सेवन है, ठीक। वन थर्टी सेवन का अगर पॉइंट सिक्सटी एट करते हैं तो आप देखो कितना नाइन्टी थ्री रुपीज़ एक क्लिक्स का आपको जो है वो नाइन्टी थ्री रुपीज़ यहाँ पे मिलता है, समझ रहे हो आप। तो सिर्फ, सिर्फ एक क्लिक का नाइन्टी थ्री रुपीज़ पर क्लिक आपको मिलता है। तो अगर मान लीजिए कि इस पे ट्रैफिक पे अगर तीन चार क्लिक भी अगर आपका आता है तो डेली का आपका समझ लो कि तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये बन जाते हैं, ठीक। तो ये अगर कम ट्रैफिक में भी इतना हो जाता है तो ये चीज़ है। आपको मैंने गूगल का पूरा यहाँ पे दिखा रहा हूँ और सब हर जगह आपको देखो यहाँ पे, यहाँ पे दो सौ उन्नीस रुपये, यहाँ पे दो सौ पच्चीस रुपये, ठीक है, और चार सौ बारह रुपये, ठीक है। तो ये और नेक्स्ट अवेयर फ्री ट्रायल अगर इसके बारे में आर्टिकल लिखते हो तो यहाँ पे इस तरह से मिल जाएगा। तो अब ये चीज़ मैंने आपको दिखा दिया, ये प्रोडक्ट हो गया, ये कीवर्ड हो गया जो कि काफ़ी मैंने रिवील कर दिया आपके पास, जो हाई वैल्यू high CPC वाला कीवर्ड है वो मैंने आपको रिवील किया हुआ है यहाँ पे। तो और अब इस पे इसके अलावा और भी कीवर्ड्स हैं, जैसे कि ये वीपीएन जो होता है, वीपीएन पे भी काफ़ी अच्छा कीवर्ड जो काफ़ी अच्छा जो है वो मिलता है आपको CPC. यहाँ पे हम देख लेते हैं वीपीएन पे देखिए थ्री पॉइंट एट नाइन का CPC यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन वीपीएन पे सबसे ज़्यादा जो है वो यूएस का ट्रैफिक आता है, क्यों यहाँ पे आप देख सकते हो फोर फिफ्टी के जो है वो यूएस का ट्रैफिक है। तो ये चीज़ है। तो अब जैसे कि मान लीजिए आप पेड ट्रैफिक लेकर के आते हो, गूगल पे ऐड लगाते हो या फिर यूट्यूब पे ऐड लगाते हो और नेस्ट अवेयर के बारे में आप लिखते हो, तो वहाँ से अगर पेड ट्रैफिक भी लेके आते हो तो अगर आप सौ रुपये लगाते हो पेड ट्रैफिक में तो आपका चार सौ पाँच सौ रुपये निकल जाता है। तो ये चीज़ जैसे जो है वो काफ़ी काम करता है इस तरह के कीवर्ड्स को अगर आप टारगेट करते हो तो। अब यहाँ पे सिंपली है कि इस पर पेड ट्रैफिक अगर आप लेके आते हो तब तो ठीक है, आपका अर्निंग काफ़ी अच्छा हो जाएगा। बट फ्री ट्रैफिक जो है वो कैसे लेकर के आना है वो मैं अब आपको बताऊंगा। तो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है कि फ्री ट्रैफिक के लिए अब जैसे कि मैंने आपको नेस्ट अवेयर के बारे में बताया कि नेस्ट अवेयर का इतना ये सारे जो है प्रोडक्ट जो भी है कीवर्ड्स यहाँ पे आपको मिल गए हैं और ये सारे CPC है। अब इन पे आपको आर्टिकल तैयार करना है। तो अब नेस्ट अवेयर के बारे में आपको पता नहीं होगा या फिर पता होगा, आप वो नेट से सर्च करके लिख सकते हो। तो अब नेस्ट अवेयर से अब नेस्ट अवेयर के बारे में अगर आपको आर्टिकल लिखना है तो इसके लिए आप जो है सिंपली चैट जीपीटी का यूज़ कर सकते हो, उससे आर्टिकल जनरेट करवा सकते हो। और उसको फिर मैंने आपको बताया था कि अगर चैट जीपीटी से कोई भी आर्टिकल आप जनरेट करवाओ तो उसके बाद आप उसको ज़रूर जो है वो आप उसको यहाँ पे जो है क्विल बॉट से जो है उसको रिफ्रेज कर लो, ठीक है। रिफ्रेज करने के बाद आप जो है यहाँ पे उसका जो है जितना भी रिफ्रेज करने के बाद आप उसको जो है कॉपी पेस्ट करके आप अपने वेबसाइट पे डाल सकते हो उस आर्टिकल को, या फिर अगर उसके लिए अलग से वेबसाइट आपने बना रखा है फ्री प्रमोट करने के लिए तो वो उस पर आप डाल सकते हो। बाकी आप जो है ट्रैफिक कहाँ से लाओगे, गूगल का ट्रैफिक आपको कहाँ से मिलेगा या फिर यूएस का ट्रैफिक आप कहाँ से लाओगे, तो उसके लिए सिंपली दो प्लेटफॉर्म जो है मैं आपको बता देता हूँ। वो है सबसे पहला कोरा है और दूसरा जो है वो है मीडियम, ठीक। और इन दोनों वेबसाइट पे मैक्सिमम ट्रैफिक जो है वो रहता है यूएस से, ठीक। तो अब आप यूएस से ट्रैफिक लाना है तो आपको वैसे ही वेबसाइट पे जाना होगा जहाँ पे कि जो है वो यूएस का ट्रैफिक आता हो। तो यूएस का ट्रैफिक आने तो यहाँ पे आप कोरा पे चले आओगे। कोरा पे अगर आपने स्पेस बना रखा है तो स्पेस बना करके आप उसमें पोस्ट कर सकते हो चैट जीपीटी के बारे में। स्पेस कैसे बनाना है, उसको कैसे मोनेटाइज करना है उसके बारे में मैं, और कोरा स्पेस के बारे में मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कोरा स्पेस के बारे में मैंने वीडियो यहाँ पे बना रखा है और इस पर कैसे चैट जीपीटी का यूज़ करेंगे वही मैंने यहाँ पे बता रखा है। तो आप यहाँ पे आकर के ये वीडियो आप देख सकते हो। उसके अलावा कोरा पे अगर आप जाओगे तो सिंपली नेस्ट अवेयर से रिलेटेड आपको जो है वो क्वेश्चन सर्च कर लेने हैं और नेस्ट अवेयर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे उसका आपको आंसर देना है। और यहाँ पे आपको देखो क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। How do I buy Nest Aware, ये हो गया। उसके अलावा और यहाँ पे आप देखो how much is Nest Aware per month, तो यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जिसके आंसर आप दे करके जो है वो ट्रैफिक ला सकते हो और वहाँ से आप जो है काफ़ी अच्छा अर्निंग कर सकते हो। और कैसे ट्रैफिक लाना है, कैसे आंसर देना है, वो मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, तो आप पिछले वीडियो ज़रूर देख लेना, ठीक। उसके बाद मीडियम पे भी आप जो है, मीडियम पे भी आप जाओगे तो यहाँ पे आप जो है अपना आर्टिकल लिख सकते हो। और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो ट्रैफिक है वो यूएस का ही ट्रैफिक रहता है और वो ट्रैफिक आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक है यहाँ पे, 142 मिलियन ट्रैफिक है और वो यूएस का सबसे ज़्यादा है, तो 25% मतलब समझ रहे हो बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे कोरा पे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे तो 700 कुछ मिलियन यहाँ पे ट्रैफिक रहता है, यहाँ पे 777 मिलियन, तो आप देख सकते हो। और ये भी ट्रैफिक यूनाइटेड स्टेट्स से है। तो यहाँ पे नेस्ट अवेयर को टारगेट करके अगर आप लिखते हो तो आप इन दोनों वेबसाइट से यूएस ट्रैफिक आसानी से लेकर के आ सकते हो और ये सबसे अच्छा तरीका है। अगर अदर इसके अलावा जो है पेड ट्रैफिक है, फ्री ट्रैफिक लाने का तरीका जो है वो कोरा और मीडियम है। पेड ट्रैफिक अगर आप लाते हो तो पेड ट्रैफिक के लिए आपको जो है अपने वेबसाइट का सबसे पहला तो होस्टिंग अच्छा रखना होगा, जो कि 2 लाख 3 लाख ट्रैफिक संभाल सके, जिसके लिए आपको क्लाउड होस्टिंग लेनी चाहिए। और दूसरा ये है कि आप जो है ऐसे आर्टिकल्स जो हाई CPC वाले आर्टिकल्स हैं, अगर इसको लिखते हो तो आप उस पर पेड ट्रैफिक जो है गूगल से पेड ट्रैफिक एड्स चला करके ला सकते हो और उसका उससे काफ़ी अच्छा अर्न कर सकते हो। तो ये जो है वो पूरा का पूरा डिटेल है। तो फ्रेंड्स आपको हाई CPC वाला कीवर्ड पता चल गया, तो बाकी सारे डिटेल्स इस वीडियो में आपको मैंने दे दिया है। और कोई दिक्कत होती है तो आप जो है सोशल मीडिया का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। और फ्रेंड्स इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, बेल आइकन भी प्रेस कर लो ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना हो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।